कुछेन 20 जो है वो है फ्रॉम वन एंड ए अ वा ए दियामेटर ए बी और फी अफ ए शर्किल उप रडियास फाइटिमेटर एक शर्किल का डियामेटर एबी है उसके वन एंड ए से एक टैंजेंड को एक से वाई ड्रॉ किया जाता है इस स्रकिल पर यहाँ पर आप देख लिए जे रिडियास कितना है फाइट सेंटिमेटर का दिया हुआ है आपको बताना है फाइंड दा लेंथ आप दा कॉर्ड सीजी की लेंथ आपको बतानीए जो चेंजेंट है उसके पैलल है एंड ए टा 8 cm forming और A से 8 cm की दूरी पर है, distance पर है तो आपको बताना है कि tangent ये score की length क्या हो तो उसके लिए सबसे पहले ये figure किस तरह से draw होगी मैं आपको बता देता हूँ जैसा आप देख सकते हैं like here, ये figure इस तरह से जो है, ये draw होगी यहाँ पर मैंने क्या किया एक parallel tangent जो है, मैंने draw की है say, tangent is this x, y और ये जो है, A, A पर और इसका मैं diameter भी draw कर देता हूँ तो अगर diameter draw करना है so diameter is like this, जो center से like this इस तरह से diameter होगी जाएगा तो अब अगर आप देखें A, B is the diameter O is the center 5 cm का ये radius है total तो O, A की length 5 cm होगी अच्छा ये CD आपकी क्या थी CD आपकी call और ये CD जो है, कितनी दूरी पर है A से कितनी distance पर है 8 cm तो 5 cm का तो A हो गया and so ये M मैं ले लेता हूँ कि M क्या है यहाँ पर O, M center से call की distance ये कितना हो जाएगा 3 cm, तभी total A, M 8 cm हो जाएगा तो हम यहाँ पर लिख लेंगे given में given a circle of radius 5 cm having tangent X, A, Y and a chord C, D such that such that C, O, M O, M क्या है यहाँ पर 3 cm का हो गया और radius तो आपको मैं बता है चुका हूँ अब आपको यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर आपको निकालना है length of the chord तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ length of the chord के लिए मैं join करा देता हूँ O और C को और O और M को यह मैंने join करा देता हूँ Now O C की length कितनी होगे अगर हम देखें O C भी क्या होगा 5 cm होगा तो हम यहाँ पर join करा देंगे join O C join O C and O C कितना होगा यह 5 cm का होगा radius of radius of circle और उसके बाद अगर हम देखें O M O M कितना होगा O M is equal to 3 cm अब हम यहाँ पर लेंगे since distance is distance between point and a line एक point और एक line के बीच में जो distance होता है is A perpendicular वो perpendicular होता है तो this implies that O M is perpendicular on CD और हम जानते हैं कि तब center से perpendicular draw किया जाता है तो वो cord को bisect करता है also perpendicular from center bisect the cord bisect the cord तो इसी लिए क्या हो जाएगा CM is equal to MD यह आप ध्यान देखेंगे first mark कर लीजे अब आप देखें यह जो triangle हो गया है यह 90 degree का right triangle हो गया तो in triangle O M C O M C में OC क्या है hypotenuse और OM और CM बाकी दो side है यहापे तो in right triangle O M C यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर OC का square is equal to OM square plus MC square यह आपका आ जाएगा CM square Now OC कितना है 5 तो 5 square OM कितना है 3 3 square plus CM square यह हो जाएगा Now this 5 square is 25 3 square is 9 यह minus का हो गया है left पर आके तो CM जो हो जाएगा square root of 16 मैंने square हटा दिये तो यह आजाएगा 4 4 4 आपका आ जाएगा और मैं centimeter में ले ले लेता हूँ तो CM is equal to 4 centimeter Now हमी CD बताने थी CD क्या हो जाएगी double of CM CM का twice हो जाएगा क्योंकि M जो है वो midpoint है So therefore 2 into 8 2 into 4 is equal to मैं से correct कर लेता हूँ 2 into 4 is equal to 8 हो जाएगा 2 into 4 is equal to 8 centimeter यह length of the cord आ गई